हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पे। मैं हूं आपका दोस्त sajid ALVI। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बचे हुए कपड़े से यूज़ करके आपको एक बहुत ही सुंदर एक थ्री डी मास्क बनाना बताएंगे। इस मास्क को बनाने के लिए यहाँ पे यूज़ करेंगे अपना एक कपड़ा, पेपर फ्यूज़ और इलास्टिक के अलावा यहाँ पे हम डोरी वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं। आप चाहे तो इलास्टिक लगा लो, चाहे डोरी लगा लो, एक ही बात है। सबसे पहले तो हम अपने पेपर फ्यूज़ में कटिंग करेंगे इसकी। ये हमारा पेपर फ्यूज़ है, आपको यहाँ पे इसमें एक निशान लगाना है, ऐसे सीधा करके एक निशान यहाँ पे लगाएंगे। ये मार्क लगाने के बाद अब आपको यहाँ पे इसकी लंबाई में यहाँ पे साढ़े सात, सेवन पॉइंट हाफ इंच, साढ़े सात इंच पर हम यहाँ पे ऐसे मार्क लगाएंगे और ऐसा ही मार्क हम यहाँ पे लगाएंगे। अब आपको अपने इस मार्क को सीधा कर देना है। इसकी जो हम यहाँ पे चौड़ाई रखेंगे वो रखेंगे नाइन पॉइंट हाफ इंच, साढ़े नौ इंच। लंबाई साढ़े सात इंच और चौड़ाई साढ़े नौ इंच यहाँ पे रखी है। ये देखिए, ये आपका पॉइंट यहाँ पे इंच है और ये साढ़े सात इंच है। अब हम इसकी कटिंग कर देंगे। ये पेपर कटिंग करने के बाद अब आपको अपने इस पेपर को यहाँ पर ऐसे फोल्ड करना है और इसको फिर ऐसे फोल्ड कर देना है इस तरीके से, ताकि आपके चारों कोने एक साथ यहाँ पर आ जाएं। चारों कोने ऐसे आने के बाद अब आपको यहाँ पर निशान लगाना है। दो इंच का मार्क हम यहाँ पे लगाएंगे और दो इंच का मार्क ही हम यहाँ पे लगाएंगे, टू इंच। अब आपको इन दोनों मार्क को यहाँ पर ऐसे करके मिला देना है और अब हम इनको अपने चारों कोनों को यहाँ पर बराबर काट देंगे इस तरीके से। आपका जो पेपर यहाँ पे ऐसे, अ, कट, कट गया है। लंबा यहाँ पे दो इंच रखिए, यहाँ पर भी हमने इसको दो इंच रखा है, टू टू इंच। अब इसके बाद में आपको अपने किसी भी एक साइड से इसको ऐसे फोल्ड करना है इस तरीके से, और ऐसे फोल्ड करके यहाँ पे लंबाई में रखेंगे आधा इंच और आधा इंच का निशान लगा के यहाँ पे इसमें एक गोलाई दे देंगे इस तरीके से। जहाँ पे आप एक गोलाई दोगे वो आपके मास्क का ऊपर वाला हिस्सा होगा और इसको भी ऐसे कटिंग कर देंगे। तो ये आपका जो मास्क का जो पैटर्न है यहाँ पे ऐसे कटिंग हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, अपने इस मास्क को, अपने इस पेपर को अपने किसी भी मैचिंग कपड़े पर ऐसे करके प्रेस से चिपका देंगे। तो देखिए दोस्तों, ये हमने अपने पेपर को प्रेस से चिपका दिया है और इसी के साइज़ का यहाँ पे हमने एक कपड़ा और ले लिया है, लेकिन इस कपड़े पे हमने पेपर नहीं चिपकाया है। अब हम अपने इन दोनों कपड़ों को ऐसे करके ऊपर करके ऊपर नीचे करके रखेंगे। और इसमें हम आपको एक बात और बता देते हैं कि जब फ्यूचर में आपको इसी तरह का मास्क और बनाना पड़े तो आप इस तरह के पेपर के साइज़ को अलग कटिंग कर रख लें ताकि आपको बार बार निशान लगा कटिंग ना करनी पड़े। इसमें आपको बहुत कम समय में अगली बार भी मास्क को बना पाओगे। अब हम यहाँ पे नीचे की साइड यहाँ पे एक इंच और यहाँ पे एक इंच का निशान लगाएंगे और अब आपको यहाँ से सिलाई लगाना शुरू करना है अपने पूरे पेपर के बराबर में और इतने हिस्से को हम छोड़ देंगे बिना सिलाई लगाए ताकि इसको हम यहाँ से पलट सकें। अब हम इसके बराबर से एक्स्ट्रा कपड़ा ऐसे कटिंग करेंगे। कपड़ा कटिंग करने के बाद अब ये जो गोलाई वाला हिस्सा है यहाँ पे आप कुछ ऐसे कट लगाइए और जहाँ पे आपकी नोक वगैरह है यहाँ पे ऐसे कट लगा दीजिए ताकि आपका एक्स्ट्रा कपड़ा यहाँ से निकल जाए। अब इसके बाद ये जो आपका नीचे का हिस्सा ऐसा खुला हुआ है यहाँ से आपको अपने मास्क को ऐसे पलट देना है। ये मैंने मास्क को पलटा और इसके बाद में जितनी भी आपकी नोक वगैरह है, नोक वगैरह को आप सुई की मदद से ऐसे बाहर निकाल सकते हैं। ये नोक वगैरह हमने अच्छे से बाहर निकाल दी है। अब आपको अपने पैटर्न पे प्रेस कर देनी है ताकि ये अच्छे से फिनिशिंग आ जाए इसमें। और साथ ही जो आपका नीचे का पॉइंट यहाँ पर ये ऐसे खुला हुआ है, इसमें आपको अपने पूरे कपड़े को यहाँ पर ऐसे मोड़ देना है। करीब जितना कपड़ा दबाव नहीं लेता उतने कपड़ा हम यहाँ पर ऐसे मोड़ देंगे और इस पर भी प्रेस कर देंगे। प्रेस करने के बाद अब आपको मास्क के चारों तरफ किनारे की तरह लगानी है।
ये आपका नीचे से खुला हिस्सा भी सिलाई लगकर बंद हो जाएगा। कपड़ा कटिंग किया। अब आपको अपने मास्क को इस तरीके से अंदर की तरफ ऐसे फोल्ड करना है। ध्यान रहे यहाँ पे जो आपका ये किनारा किनारे फोल्ड नहीं करना, आपको यहाँ पे इस तरीके से करीब करीब क्वार्टर इंच कपड़ा यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा लेना है इस तरीके से। ये हमने यहाँ पे इसमें ऐसे करीब क्वार्टर इंच कपड़ा यहाँ पे, क्वार्टर इंच कपड़ा यहाँ पे ऐसे करके एक्स्ट्रा लिया है। अब हम यहाँ पे इसमें डोरी, इलास्टिक जो भी आप लगाना चाहते लगा, लगाना चाहते लगा सकते हैं। हम यहाँ पर कपड़े की डोरी लगाएंगे, आप चाहें तो इसमें इलास्टिक भी यूज़ कर सकते हैं। यूज़ करने का तरीका दोनों का एक ही है। अगर आपके पास इलास्टिक नहीं है, मार्केट बंद है, लॉकडाउन लगा हुआ है, तो आप यहाँ पे डोरी लगा लीजिए कपड़े की बनाकर। और अगर आपके पास यहाँ पे इलास्टिक है तो आप इलास्टिक भी लगा सकते हैं। हम यहाँ पे अपनी डोरी का साइज़ रखेंगे सात इंच, और अगर आप इलास्टिक लगाना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे छः इंच लेनी पड़ेगी, क्योंकि इलास्टिक खिंच जाती है, ये नहीं खींचती। हमेशा डोरी से इलास्टिक को आपको एक इंच छोटा लेना है। देखिए इस तरीके से हमने अपने इसको फोल्ड किया और फोल्ड करने के बाद सीधी तरफ से ऐसे फोल्ड किया हुआ है। आपको किनारे पर, बिल्कुल किनारे पर अपनी एक डोरी लेनी है। इसको यहाँ पर करीब करीब आधा इंच आपको इसको अंदर डाल देना है और यहाँ से सिलाई लगानी शुरू करनी है। डोरी अटैच की। अब सिलाई को आप ऊपर ले जाइए और दूसरी तरफ ले आइए। दूसरी तरफ आपको दूसरी डोरी लेनी है या इलास्टिक जो भी लगाना चाहते हैं। ये इसको हमने ऐसे करके अटैच कर दिया है। ये आपका ऊपर से, ये आपका नीचे से, इस तरीके से आपकी सिलाई लगी किनारे पर। अब आपको दूसरी तरफ यहाँ पर भी सेम ऐसे करना है। कपड़ा फोल्ड किया, यहाँ पे क्वार्टर क्वार्टर इंच ऐसे रखेंगे अपने कपड़े को। अब हम इसको ऐसे करेंगे, इस डोरी को इस बार यहाँ पे लगा देंगे। ये सिलाई लगाने के बाद अब आपको ये जो आपका अंदर का पूरा पैटर्न है, इसमें आपको क्या करना है, अपने पहले इसको ऐसे फोल्ड करना है। अब आपको इसको इस तरीके से कि यहाँ पे ऐसे आएगा, इसको ऐसे नहीं करना, आपको अपने जहाँ पे बीच है, बीच के हिस्से से अपने इस पैटर्न को यहाँ पर ऐसे करके सीधा कर देना है। देखिए इस तरीके से हमने इसको सीधा कर दिया है। देखिए अब इसको ऐसे फोल्ड करेंगे तो यहाँ पर ये ऐसा आएगा, हम इसको ऐसे करके सीधा कर देंगे ताकि आपकी सिलाई यहाँ पर सीधी आए। अब यहाँ पर भी सिलाई लगा देंगे एक।
नीचे वाले पीस को भी ऐसे ही करेंगे ताकि बिल्कुल आमने सामने ऐसे आ जाए। अब आपको दूसरे साइड से भी ऐसे ही करना है। तो ये देखिए दोस्तों, इस तरीके से हमारा थ्री डी मास्क बनके तैयार हो चुका है। आप इसको घर में ही बहुत कम कपड़े में और बिना किसी खर्चे के बना सकते हैं। जो भी सामान आपके घर में रखा होगा आप उसी की मदद से अपने मास्क को बना सकते हैं। बनने के बाद काफ़ी सुंदर इसका लुक आता है और एक बिल्कुल एक नया लुक की हमारा थ्री डी मास्क बनके तैयार हो चुका है। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा ये आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर ज़रूर बताइए। साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों मिलते हैं अपने अगले वीडियो में।